हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पत्ते पत्ते गोभी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी ऐसी है कि बच्चे तो बच्चे, बड़े भी बहुत पसंद करेंगे। आप इसे बना के एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं पत्ते गोभी की। पत्ता गोभी लिया है और इसके जो भी पत्ते हैं वो हम इसको अच्छे से निकाल लेंगे, अलग कर लेंगे। तो देखिए हम इसके पत्ते जो हैं उसे कैसे निकाल ले रहे हैं। और हमने सारे इसके जो पत्ते हैं उसको निकाल लिया और हमने गैस पे रख दिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दी हमने पानी और पानी हमारा गर्म हो गया है। तो हम इसमें अब डाल देंगे जो भी हमने पत्ते निकाले थे वो डाल देंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो हमने पकने के लिए रख दिया है और देखिए ये हमारा पाँच मिनट हो गया था। तो हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि पका है कि नहीं। तो देखिए कितने अच्छे से पक गया है और बहुत पकाना नहीं है क्योंकि इसको फिर हम डीप फ्राई करेंगे तो हल्का सा बॉईल करना है। बॉईल करने से जो हमारे पत्ते हैं एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसके जो स्टफी थी वो बनाने के लिए हमने देखिए पत्ता गोभी, हरी प्याज और शिमला मिर्च और प्याज तक काट लिया था। और ये जो आलू है इसको हमने दो आलू बॉईल किया था, उसको हम छील लेंगे। और ये देखिए हमारी जो पत्ती थी कितने अच्छे से बॉईल हो गई है। तो अब हम चलिए बना लेते हैं, इसकी स्टफी तैयार कर लेते हैं। तो हमने दो स्पून तेल लिया है, उसमें हरी मिर्च डाल दी है और कटी हुई प्याज डाल देंगे और प्याज को हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। तो हमने शिमला मिर्च भी डाल दिया और इसको भी थोड़ा सा भून भून लेंगे हम। तो शिमला मिर्च को हम भून ले रहे हैं और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पत्ता गोभी जो हमने कट किया था। पत्ते गोभी की थोड़ी सी पत्ती भी मैंने कट कर ली थी इसमें डालने के लिए। तो देखिए हमने डाल दिया। अब इसमें हम इसमें हम एक चम्मच सोया सॉस डालेंगे और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च डालेंगे और इसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। तो जितना हमारा स्टफी हम बनाएँगे उसके हिसाब से हम उसमें नमक, मिर्ची वगैरह डालेंगे। और एक चम्मच हमने, बड़े चम्मच से हमने एक चम्मच लिया है टमाटर केचप और ये मिक्स कर ले रहे हैं। और जो हमने आलू बॉईल किया था उसको मैंने मैश कर लिया था, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गया। हम इसे अब निकाल लेते हैं प्लेट में ठंडा होने के लिए। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। देखिए हमने इसे निकाल लिया है प्लेट में और अब हम इसमें डालेंगे एक, अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। तो चीज़ को हमने कट कर लिया था और अब उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके हम फिर मिक्स मिक्स कर देंगे। और जो हमने इसके स्टफी बनाई थी वो ठंडी हो गई थी, फिर हमने इसमें चीज़ मिक्स किया है। और चलिए हम इसका रोल बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमने इसके कैसे रोल बनाए हैं और ये दोनों तरफ से हम इसे अच्छे से मोड़ देंगे और रोल बना लेंगे छोटे-छोटे। तो देखिए हम कितने अच्छे से बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें आलू डालें, चाहे तो आलू को स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ सब्जियों का ही बना सकते हैं। हमने आलू भी ऐड किया है। तो ऐसे देखिए हमने बना लिया है और ऐसे एक एक करके हमारे जितने भी पत्ते हैं हमने बॉईल किए थे उसके सारे हम रोल बना लेंगे। चलिए हम आपको एक और बना के दिखाते हैं। तो देखिए ऐसे हमें बीच में रखना है और फिर इसको अच्छे से दोनों तरफ से फोल्ड करके और हम इसका अच्छा से रोल तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे जो पत्ते थे उसके हमने सारे रोल बना के ऐसे बना के तैयार कर लिया है। और देखिए ये हमारे सारे रोल बन के तैयार हो गए हैं। और अब इसे डीप फ्राई करने के लिए हमने लिया है एक बाउल और इसमें हम तीन चम्मच मैदा लेंगे और उसे मिक्स करेंगे। एक अच्छा सा पतला, ज़्यादा गाढ़ा नहीं और ज़्यादा पतला नहीं, अच्छा सा बैटर बनाएँगे। इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे और नमक हम ध्यान से ही डालेंगे क्योंकि हमने नमक अपना स्टेपी बनाई है उसमें भी तैयार डाल दिया था, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा ही डालेंगे। और एक अच्छा सा इसका बैटर बना के चलिए हम तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हम बैटर बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा जो रेसिपी है आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, हमने कढ़ाई रख दी है, तेल हमारा गर्म हो गया है। थोड़ा सा जो मैदे का हमने बैटर बनाया था उसमें डाल देंगे और हमने थोड़े से ब्रेड को, हमने ब्रेड को क्रश करके रख लिया था, फिर उसमें हम लगा देंगे और फिर इसको हम करेंगे ज़्यादा हाई और ज़्यादा लो फ्लेम पे नहीं, मीडियम फ्लेम पे करेंगे हम इसका डीप फ्राई। तो हमने कढ़ाई में डाल दी है और देखिए कि हमने डाल दिया और अब हम इसे पलट पलट के दोनों तरफ से सेक लेंगे और एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे सेकेंगे। देखिए कितने अच्छे कलर आ रहे हैं और खाने में वाकई बहुत टेस्टी लगता है, एकदम Crispy बनता है। और देखिए हम इसको चलिए अब निकाल लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये हमने इसको प्लेट में निकाल लिया है, फिर हमने दोबारा डाल दिया है। हाँ तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि मैंने ये रेसिपी कैसी बनाई, आप लोग को कैसा लगा। और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। देखिए हमने इसे बीच से तोड़ दिया है, हमने जो चीज़ डाला था वो कितने अच्छे से मेल्ट हो चुका है, बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका था। ये देखिए, और खाने में भी बड़ा Crispy था। तो फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे नई नई रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए।